C.I.E.T.N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तुत है कक्षा तीन की हिंदी की ध्वनी पाठे पुस्तक वीना अध्याय सोलह चंद्रियान समवाद सुने कहानी प्रिष्ट एक सो उनतीस कक्षा में अध्यापिका का आगमन और सभी बच्चों का अभिवादन सुप्रभात अध्यापिका जी अध्यापिका सुप्रभात बच्चों आज हम चांद के बारे में कुछ बात चीत करते हैं आप सबने चांद देखा है ना आपने चांद की बहुत सी कविताईं भी गाई है सभी विद्यार्थी जी हाँ हमने चान देखा है चान कभी दिखाई देता है और कभी नहीं भी दिखता अध्यापिका अच्छा, ऐसा क्यों होता है कि चान कभी दिखता है और कभी नहीं दिखता एक विद्यार्थी अध्यापिका जी, चान का मन है, वो दिखे न दिखे दूसरी विद्यार्थी वा बादलों के साथ छुपन छुपाई खेलता होगा तीसरी विद्यार्थी मेरा तु बहुत मन करता है कि मैं चान पर जाऊं अध्यापिका क्या हम चान पर जा सकते हैं? सभी विद्यार्थी जी हाँ प्रिष्ट 130 अध्यापिका कैसे? सभी विद्यार्थी रोकेट से अध्यापिका ठीक है, अब ये बताओ कि क्या कोई रोकेट अभी तक चानद पर गया है? सभी विद्यार्थी हाँ, हाँ, गया है एक नहीं, कई गये है अध्यापिका अच्छा? कौन सा रॉकेट? सभी विध्यार्थी चंद्रयान एक, दो, तीन अध्यापिका शाबश! आपको चंद्रयानों के बारे में तो पता है हमारे वैज्यानिकों ने चंद्रयान तीन को चांद के दक्षणी ध्रुव पर उतारा है ऐसा करने वाला भारत पहला देश है है ना हम सब के लिए गौरव की बात? एक विध्यार्थी ये दक्षणी ध्रुव क्या है? अध्यापिका जैसे दक्षणी दिशा में धर्ती का दक्षणी ध्रुव है वैसे ही चंद्रमा का भी दक्षणी ध्रुव है कठिन परिस्थिती के कारण वहां कोई भी यान उतारना मुश्किल है पर हमारे वेज्ञानिकों ने यह गौरवपूर्ण कारिक कर लिया है आज की हमारी बातचीत इसी चंद्रयान के बारे में है हमारे देश के वेज्ञानिक चांद पर रॉकेट भीज़ कर यह पता लगाने का प्रयत्न कर रहे हैं कि चांद पर क्या-क्या है कुछ विद्यार्थी हमारा भी मन करता है कि हम भी चांद पर जाकर वहां के बारे में जाने अध्यापिका हाँ हाँ, क्यों नहीं? अच्छा ये बताएं कि वेज्ञानिकों को चांद पर क्या-क्या मिला होगा? प्रिष्ट 131, कुछ विद्यार्थी, पानी, मिट्टी, अध्यापिका. एकदम सही, आप तो बहुत कुछ जानते हैं? आपको पता ही है कि चांद धर्ती से बहुत दूर है. इसलिए वेज्ञानिकों ने चांद पर एक रॉकेट भेजा और जानने का प्रयास किया कि वहाँ क्या-क्या है. उन्होंने इसे चंद्रयान मिशन नाम दिया. चंद्रयान ने चांद के चारो और चक्कर लगाया और ये पता लगाया कि चांद पर पानी है. एक विद्यार थी. वेज्ञानिकों को इतनी दूर जाकर पानी का पता लगाने की क्या वुश्रक्ता थी? हमारे घर के आसपास पानी से भरे तीन-चार पोकर हैं. एक अन्य विद्यार थी. वे पानी लेने नहीं. वे तो चांद के रहस्यों का पता लगाने गए थे. अध्यापिका. हाँ, बिल्कुल ठीक कहा. एक रहस्य जानने के बाद वेज्ञानिकों की जिग्यासा और बढ़ी. उन्होंने फिर से रॉकेट भेजने की योजना बनाई और उन्होंने दूसरा रॉकेट भेजा और इसे चंद्रयान दो का नाम दिया. पर ये कुछ खराबी के कारण चांद पर उतर नहीं पाया. वेक्यानिकों ने हार नहीं मानी. वे तो फिर से अपने कारे में जुट गए और उनका परिश्रम रंग लाया. इस बार चंद्रयान तीन चांद पर पहु अन्य विद्यार थी. और प्रधाना ध्यापिका ने भी तो सुनाया था. प्रिश्ट 132. अध्यापिका. तो देखा आपने अपने देश के वेज्ञानिकों के परिश्रम का फल? एक विद्यार थी. अब चांद पर क्या चल रहा है? अध्यापिका. बहुत अच्छा प्रश लेकर गया है जिसका नाम प्रज्ञान है. यही प्रज्ञान चांद पर घूम घूम कर यह पता लगा रहा है कि चांद की मिट्टी प्रित्वी जैसी है या नहीं? चांद पर रहना संभव है या नहीं? एक विद्यार थी. है? हमी तो ये पता ही नहीं था? आश्चरे से. अ चंदा वाला गाना गाएं। अध्यापी का। आओ, सब मिलकर गाते हैं। चंदा के गाओं में, तारों की छाओं में, हम सैर करने जाएंगे। हम कैसे जाएंगे। प्रिष्ट 133 बाचीत के लिए एक, आप आकाश में सूरज, चांद, तारे, एवं बहुत कुछ और भी देखते हैं। चांद से जुड़ा अपना कोई अनुभव, कोई रोचक बात, या कोई कविता सुनाईए। दो, आपने कक्षा दो की अपनी पाठे पुस्तक सारंगी दो में चांद के बारे में पढ़ा है न। कुछ याद करके सुनाईए कि क्या पढ़ा था। तीन, आपको कुछ ऐसे त्योहरों के बारे में अवश्य पता होगा, जिनका चांद के दिखने से बहुत गहरा संबंध है। याद करके बताईए कि वे कौन से त्योहर हैं। चार, आपने चंदरियान के बारे में जो कुछ सुना, पढ़ा या देखा है, बताईए, सोचिये और लिखिये। एक, ये पाठ, अध्यापिका और विद्यार्थियों के बीच एक समवाद है। ये समवाद किस विशे पर है। दो, दिए गए प्रशनों के उच्चित विकल्प का चैन कर सही का चिन लगाईए। एक, चान्द पर जाने के लिए किस वाहन का प्रियोग किया जाता है। क रॉकेट, रिक्तिस्थान, ख बस, रिक्तिस्थान, ग हवाई जहाज, रिक्तिस्थान। 2. अभी हाल ही में चांद पर सफलता पूर्वक उतरने वाले यान का क्या नाम है? क, चंद्रयान एक, रिक्तस्थान, ख, चंद्रयान तीन, रिक्तस्थान, ग, चंद्रयान दो, रिक्तस्थान, तीन, वैज्यानिक चांद पर क्यों जाना चाहते हैं? क, वैज्यानिक समूची धर्ती घूम चुके हैं। रिक्तस्थान ख, वैज्यानिक चांद के बारे में जानना चाहते हैं। रिक्तस्थान ग, वैज्यानिक चांद पर कविता लिखना चाहते हैं। रिक्तस्थान चार, चंद्रियान दो के विशय में कौन सी बात सही है? क, चंद्रियान दो चांद के सतह पर नहीं उतर पाया ख, चंद्रियान दो चांद के चारों और चक्कर नहीं लगा पाया रिक्तिस्थान ग, चंद्रियान दो चांद पर जाने के लिए नहीं बनाया गया था क, अपने साथ किसे ले जाना चाहेंगे और क्यों? ख, चांद पर जाने से पहले किस तरह की व्यवस्था करेंगे? चार, यान जोड़कर शब्द बनाईए. चंद्र, रिक्तस्थान, वायू, रिक्तस्थान, जल, रिक्तस्थान. प्रिष्ट 135 पाँच, आपका अवलोकन और चांद का आकार. एक, रात्री को लगभग 10 मिनट के लिए अपने घर के किसी बड़े सदसे के साथ 15 दिनों तक आकाश में चांद को देखें. अपनी दैनिकी में चांद के आकार को लेकर अपना अवलोकन लिखें. अपने अवलोकन के आधार पर चांद के बढ़ते घरते आकार का चित्र बनाएं. रिक्तिस्थान दो, आपने अपने घर के बढ़ों या फिर सहपाठियों से अमावस्या और पूर्णिमा के बारे में सुना होगा. इद के त्योहार को भी चांद दिखने पर मनाया जाता है. पता लगाईए कि इन दिनों में चांद का आकार कैसा होता है. रिक्तिस्थान यदि आपके विद्याले में चंद्र यान तीन से जोड़ेवे ज्यानिक आते हैं, तो आप उनसे कौन-कौन से प्रशन पूछना चाहेंगे. कोई तीन प्रशन लिखिये. रिक्तिस्थान प्रिष्ट 136 साथ, चांद तुम्हारे कितने नाम? चांद को बहुत से बच्चे चंदा मामा कहकर बुलाते हैं. कुछ लोग चंद्रमा भी कहते हैं. चांद के कुछ और नामों का पता लगाईए और दिये गए खाली स्थानों में लिखिये. चांद, शशी, चंद्रमा, रिक्तिस्थान, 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 रिक्तिस्थान. भाशा की बात. एक. अब चंद्रयान तीन चांद पर घूम घूम कर पता लगा रहा है. इस वाक्य में घूम घूम कर शब्द पर ध्यान दे. हम अपनी बाचीत में कभी कभी एक शब्द को दो बार कहते हैं इस तरह के कुछ और शब्द बनाईए और दिये गए खाली स्थानों में लिखिए हस हस कर रिक्तस्थान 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 इस तरह के कुछ और शब्द बनाईए और दिये गए रिक्तिस्थान में लिखिए प्रिष्ट 137 दो दिये गए वाक्यों के लिए सही शब्द छाट कर लिखिए क्रिशक, सैनिक, शिक्षक, चिकित्सक, वैज्ञानिक क विज्ञान की नई खोज करने वाले रिक्तिस्थान ख, देश की रक्षा करने वाले रिक्तिस्थान ग, शिक्षा देने वाले रिक्तिस्थान ग, रोग की चिकित्सक करने वाले रिक्तिस्थान अंगा, खेतों में अन उगाने वाले रिक्तिस्थान समझिये और लिखिये सही शब्द लिखकर वाक के पूरा कीजिए क लगातार परिश्रम करने से कठिन काम भी रिक्तिस्थान हो जाता है चिनहित शब्द कठिन क चंदरियान दो की असफलता पर वैज्ञानिक निराश थे लेकिन चंदरियान तीन की रिक्तिस्थान पर सभी प्रसंद हुए चिनहित शब्द असफलता गः आप तो बहुत कुछ जानते हैं लेकिन मैं रिक्तिस्थान नहीं जानता चिनहित शब्द बहुत कुछ घ, चांद बादलों के साथ छुपन छुपाई खेलता होगा कभी बादलों से जहग कर दिखाई देता तो कभी रिक्त स्थान जाता चिनित शब्द दिखाई कुछ बनाईए पुराने समाचार पत्रों से चंद्रियान मिशन से जोड़े समाचार और चित्र काटकर पुस्तिका में चिपकाई इस तरह से एक चित्र पुस्तिका तयार करें अभी आप सुन रहे थे कक्षा तीन की हिंदी की ध्वनी पाठे पुस्तक वीना वाचन्स्वर प्रवीन शर्मा और रिचा सयाल ध्वन्यंकन मयंक कुमार निर्माण सहयोग चेतनाश शर्मा निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चोधरी तथा प्रस्तुति C.I.E.T.N.C.E.R.T. नैदिल्ली भारत